हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है मेरे चैनल investment yogi पर। फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाइए और उसके बाद नोटिफिकेशन में ऑल का बटन जरूर दबाइए ताकि आपको मेरे नए नए वीडियोस के नोटिफिकेशन हमेशा मिलते रहें। तो आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड्स, आज बात करेंगे एक फंडामेंटली स्ट्रांग कंपनी के ऊपर। तो अगर आप देखें तो कंपनी आप अच्छी तरह से जानते हैं और उस कंपनी का नाम है friends Clean Science Technology Limited. Clean Science Technology Limited के फंडामेंटल्स पे बात करेंगे सबसे पहले और उसके बाद उसके टेक्निकल पर बात करेंगे कि स्टॉक में जो परफॉर्मेंसेस हो रहे हैं इधर बीच उसके क्या कारण हैं। तो मार्केट कैपिटलाइजेशन पंद्रह हजार पांच सौ उनतालीस करोड़, स्टॉक पीई वर्तमान में साठ का चल रहा है फ्रेंड्स, और करंट प्राइस चौदह सौ तिरसठ रुपए और बुक वैल्यू एट्टी टू रुपीस। फ्रेंड्स, अगर आप इस स्टॉक के आरओसी की बात करें तो आरओसीई 46.6% है और आरओई जो है वो 34.9%। तो इस हिसाब से कंपनी के जो फंडामेंटल्स हैं यहां पर आ, कुछ इंडिकेटर्स जो है वो आपको ओके से लग रहे हैं और फंडामेंटली यानी कि कंपनी स्ट्रांग आपको समझ में आ रही है। और अगर आप डिविडेंड यील्ड की बात करें तो कंपनी डिविडेंड भी देती है 0.22% और फेस वैल्यू जो है वो कंपनी के शेयर की है एक रुपए। फ्रेंड्स, और बात करें कंपनी के हिस्ट्री के ऊपर तो कंपनी 2003 में एस्टेब्लिश हुई थी। It is one of the leading chemical manufacturer globally. It manufactures functionality critical specialty chemicals such as performance chemical, MEHQ, BHA, AP, pharmaceutical intermediates और एफएमसीजी केमिकल्स भी ये प्रोड्यूस करती है। फ्रेंड्स, कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट्स की बात करें तो क्वार्टरली रिजल्ट्स में सितंबर 22 का अभी हमारे पास जो डेटा है वो 248 करोड़ रुपए का है, जो कि जून क्वार्टर में 234 करोड़ रुपीस था। और अगर जून 2020 की बात करें तो वो केवल 113 करोड़ रुपए था और जून 2021 में 146 करोड़ रुपए था और उसके बाद 234 करोड़ जैसा कि जून 2022 में था। सितंबर टू सितंबर की बात करेंगे तो एक सौ तिरपन करोड़ वाला सेल्स जो है वो 2022 सितंबर में 248 करोड़ हो गया, यानी कि 100 करोड़ के आसपास का यहाँ पे वृद्धि हुई है। तो उस हिसाब से सेल्स वाइज कंपनी जो है वो अच्छा परफॉर्मेंस डिलीवर करके दे रही है। अगर आपको कंसर्न की तरफ बात करना है, ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन जो कि मोर देन 50% के आसपास रहे हैं, जो कि रिसेंट कुछ क्वार्टर्स में दबाव में रहे हैं इन्फ्लेशन के कारण, 39, 39% के आसपास सितंबर और जून क्वार्टर में आपको होते हुए दिखाई दे रहे हैं। लेकिन फिर भी अगर आप देखें तो कंपनी ने दो साल के अंदर अपने सेल्स को ढाई गुना तक करने में यहां पर सफलता प्राप्त की। 113 करोड़ वाला जो सेल्स था वो 248 करोड़ तक कंपनी लेकर के जाने में सफल रही है। और उसका आपको यहां पर आप कंपनी के ईपीएस में देखिए तो वो पांच रुपए के अराउंड चलने वाला ईपीएस आपको छह रुपए बयालीस पैसे तक जा चुका है।
नेट प्रॉफिट में अगर आप देखेंगे तो यहां पर एक डिसेंट लेवल पर कंपनी का नेट प्रॉफिट है बयालीस करोड़, चौवन करोड़, चौंतीस करोड़, उनचास करोड़, तिरपन करोड़, पचपन करोड़। और उसके बाद इधर के क्वार्टर्स में अगर आप देखेंगे यानी कि जून और सितंबर के क्वार्टर में देखेंगे तो सत्तर और अड़सठ करोड़ के आपको यहां पर नेट प्रॉफिट दिखाई दे रहे हैं। ईयरली प्रॉफिट एंड लॉस की बात करेंगे तो सेल्स जो आपका मार्च 2016 में 140 करोड़ एनुअल होता था, अभी फिलहाल 2022 में समाप्त वित्त वर्ष में 685 करोड़ तक आपको पहुंच गया। ये छह गुना के आसपास का यहां पर सेल्स कंपनी ने रजिस्टर किया। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन 34% से बढ़ता हुआ आपको इस समय 44% है, ईयरली की यहां पर बात की जा रही है। और उसी प्रकार से अगर नेट प्रॉफिट की बात करें जो 27 करोड़ वाला जो आपको नेट प्रॉफिट था बढ़कर के दो सौ उनतीस करोड़ रुपए हो गया। तो इस हिसाब से आप यहां पर जबरदस्त तरीके से कंपनी को ग्रोथ करके दे रहे हैं। तो यानी कि क्लीन साइंस फंडामेंटली एक अच्छी कंपनी आप कंसीडर कर सकते हैं। फ्रेंड्स, बैलेंस शीट की बात करेंगे, बोरोइंग्स में कंपनी के बोरोइंग्स जो है वो कुछ भी नहीं है, तो डेट फ्री कंपनी है। तो ये भी एक फंडामेंटली आपको जबरदस्त एक साइन दिख रहा है कि फंडामेंटल कंपनी में कोई प्रॉब्लम नहीं, रिजर्व्स भी कंपनी के पास अच्छे खासे हैं। एक और इंडिकेटर शेयर होल्डिंग पैटर्न जिसको फंडामेंटल में हम देखते हैं, वहां पर भी कंपनी के शेयर होल्डर्स जो है, जो प्रमोटर्स हैं, वो 78.5% यहां पर इंटैक्ट पड़े हुए हैं और डीआईआई और एफआईआई ने भी यहां पर इंटरेस्ट लिया है मोर देन 4% और 12% केवल आपको यहां पर पब्लिक दिखाई दे रही है। आईपीओ जो है वो पिछले साल जारी हुआ था और आईपीओ की जो प्राइस थी वो करीब नौ सौ रुपए की थी और उसके बाद इसका जो शेयर था वो छब्बीस सौ रुपए के आसपास गया था और इस समय चौदह सौ साठ रुपए के आसपास ये शेयर चल रहा है। तो आईपीओ के बाद कंपनी में पैसा, पैसा जो है वो सबने बनाया है। तो इसके अब हम चार्ट्स की बात करते हैं और वहां देखते हैं कि क्या स्थिति है। तो फ्रेंड्स, हम लोग आ गए हैं क्लीन साइंस के चार्ट के ऊपर इस समय। एज I said की कंपनी का जो शेयर था वो नौ सौ रुपए पर यहां जा, जारी हुआ था और कंपनी का जो शेयर जो लिस्ट हुआ था वो, वो करीब, अ, आपको सोलह सौ रुपए के आसपास यहां पर लिस्ट होता हुआ नजर आया था लिस्टिंग डे के दिन। और वहां से आप देख सकते हैं कि जो रनअप लगाई है कंपनी के शेयर ने वो छब्बीस सौ रुपए के आसपास यहां पर कंपनी का शेयर जाता है। और उसके बाद आप देख रहे हैं लगातार ये आपको वीकली क्लोजिंग का चार्ट है और उसके बाद आप देख रहे हैं कि कंपनी का जो ये स्टॉक का जो चार्ट है उसके आप टेक्निकल को देखिए तो आपको ये जो ट्रेंड दिख रहा है तो ट्रेंड आपको लगातार यहां पे नीचे जाता हुआ दिख रहा है। और एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल है चौदह सौ बीस रुपए के आसपास। अगर ये ब्रेक होता है तो यहां पर आपको नेक्स्ट लेवल के लिए जो साइकोलॉजिकल जो फिगर आपको दिखाई देगा वो कंपनी के जो आईपीओ का जो प्राइस है वो केवल वही लोगों को यहां दिखाई देगा। तो Clean Science and Technology पर आप यहां पर एक और चीज देख सकते हैं फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स वो ये चीज एक, एक जो मैंने इंडिकेटर यहां डाला है वो है वो है एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज। आप यहां देखिए कि जब कंपनी का शेयर जारी किया गया था उसके बाद से लेकर के जब इसने हाईएस्ट पॉइंट टच किया तब तक इसका जो एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज था नीचे था और कंपनी के जो शेयर के प्राइस थे वो ऊपर की तरफ चल रहे थे। लेकिन जब से ये डाउनवर्ड ट्रेंड में गया हुआ है तब से एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज आप देख सकते हैं कि ऊपर नीचे करता हुआ ये ऊपर है और लेकिन जो स्टॉक के प्राइस है वो नीचे चल रहे हैं मैक्सिमम टाइम में। केवल इस फेज में अगर आप देखेंगे तो वहां पर थोड़ा सा यहां पे रिकवरी के संकेत मिले थे, लेकिन फिर से आपको एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के फ्रंट पर यहां पे कंपनी के स्टॉक प्राइसेस जो है वो नीचे ही चल रहे हैं। तो आपको ये चीज ध्यान में रखनी है कि स्टॉक जो है वो डाउन ट्रेंड में है, फंडामेंटल बहुत अच्छे हैं, कोई दिक्कत नहीं है कंपनी में, लेकिन नई कंपनी होने की वजह से यहां पर स्टॉक हो सकता है कि इसके जो आईपीओ प्राइस के लेवल है उसको टेस्ट करने की कोशिश करे। ये जरूरी नहीं है कि यहां पर ऐसा हो, अगर फ्रेश खरीदारी आ जाएगी तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन आपको यहां पर बिल्कुल आपको एक कॉशन का लेके चलना होगा। हो सकता है कि आप इसके लेवल्स जो कि काफी आकर्षक हो गए हैं उसको लेकर के आप यहां पे निवेश कर दे, तो थोड़ा सा रुकिए, थोड़ा सा यहां कंसोलिडेटेड होने दीजिए और उसके बाद ही कोई फैसला लेने के लिए सोचिए, क्योंकि देखिए ये स्टॉक ऑलरेडी काफी करेक्ट हो गया है छब्बीस सौ रुपए से। अब इसमें क्या पॉइंट, क्या लेवल्स बनेंगे ये अभी कहना काफी मुश्किल है क्योंकि ये एक नई कंपनी है। तो यहां पर आपको एक कॉशन का, एक सावधानी वाला निर्णय जरूर लेना होगा। बाकी कंपनी के फंडामेंटल में फ्रेंड्स दोस्तों कोई भी यहां पर कमी नहीं है। तो फ्रेंड्स I hope कि क्लीन साइंस पर यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको इस वीडियो में कोई भी सुझाव, कोई भी कमेंट करना है तो कमेंट बॉक्स में जरूर डालिए। कोई एक्शन करने के पहले अपने financial advisor से जरूर संपर्क करें। ये वीडियो केवल education purpose से बनाया गया है। Thank you so much friends.
Friends I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इसको लाइक करिए, कमेंट करिए और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करना ना भूलिए। Thank you so much friends.